बड़े ही दुखी मन के साथ एक बाप ने अपनी जिंदा बेटी का पिंडदान किया और कारण था उस बेटी ने Hindu धर्म से मुस्लिम धर्म में जाकर निकाह कर लिया। पूरी खबर क्या है मैं आपको बताने जा रहा हूं। ये खबर जो है जबलपुर की है। जबलपुर का गोहलपुर इलाका है, जहां का एक गांव है अंगेड़ा। वहां में एक Hindu परिवार की बच्ची, जिसके लिए माँ बाप ने सोचा था कि वो उसका कन्यादान करेंगे, लेकिन माँ बाप को बिना बताए उसने जो है एक मुस्लिम परिवार में शादी कर ली और अपना जो शादी का कार्ड छपवाया उसमें उस लड़की ने अपना नाम भी बदल दिया और उस लड़की का नाम हो गया फातिमा। यानी कि कन्वर्जन का एक और मामला। जब बाप को और परिवार को पता चला तो बाप को बहुत गुस्सा आया और बाप ने कहा कि मैंने अपनी बेटी का करना था कन्यादान, लेकिन देखिए मेरी बेटी ने क्या किया है। जिसके बाद बाप ने अपनी जिंदा बेटी का कन्यादान करने के बजाय कर दिया पिंडदान, और पिंडदान के लिए उन्होंने एक शोक निमंत्रण भी जारी किया जो इस समय सोशल मीडिया पर वायरल है। आप खुद सोच सकते हैं कितने दुखी मन से एक बाप ने अपनी बेटी का कन्यादान करना था, लेकिन किया पिंडदान। अब बेटियों को भी सोचना चाहिए, क्या इस तरह से अपने परिवार या अपने पिता को इतना दुख देना चाहिए? ये रिलीजियस कन्वर्जन का जो मामला है तेजी से बढ़ रहा है भारत के अंदर। इसमें बड़ी ज़रूरत है अपने बच्चों को सही आदर्श देने की, बचपन से ही अपने धर्म की जानकारी देने की, क्योंकि आज हो क्या रहा है, वेस्टर्नाइजेशन की तरफ लोग बढ़ रहे हैं। अंग्रेजी स्कूलों में तो पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश मीडियम स्कूलों में, लेकिन अपने बच्चों को धर्म से दूर किया जा रहा है। और स्कूलों का भी क्या कहना है, स्कूलों में आजकल गायत्री मंत्र नहीं पढ़ाए जाते। स्कूलों में आजकल जो पहले के टाइम मॉरल लेसन दिए जाते थे धर्म को लेकर, वो आजकल सब खत्म हो चुका है और हर जगह वेस्टर्नाइजेशन और अंग्रेजी कल्चर को अडॉप्ट किया जा रहा है, जिस वजह से आज लड़कियां इस तरह कदम उठा रही हैं। मैं लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने बच्चों को अपने धर्म के बारे में ज़रूर जानकारी दें, बचपन से ही शुरू कर दें उनको, जो भी वो धर्म से हैं, Hindu हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, उनको अपने धर्म की जानकारी ज़रूर दें, वरना बहुत देर हो जाएगी। धन्यवाद। राम राम।